हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रिंस और आप देख रहे हैं Educ4tion Prince। दोस्तों, बहुत से लोगों का बहुत पहले से एक क्वेश्चन आता था कि यार अभी जो है ना 10-15 दिनों से लगातार कोई भी वीडियो डालो और ज़रा सा उसके अंदर म्यूजिक होता है तो ये वाला प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ रहा है इस टाइम पे। कुछ लोगों का मोनेटाइज है पेज, ग्रीन डॉलर नहीं होता है, रेड हो जाता है, येलो हो जाता है, या फिर म्यूट कर दिया जाता है म्यूजिक को। देखिए इसमें मैंने एग्जांपल के लिए मैंने गाना डाला है, तो ये तो हमें समझ आ रहा है कि चलो ये गाना है, लेकिन बहुत से ऐसे वीडियो होते हैं जो कि, अ, वीडियो में ओरिजिनल पूरा रहता है और सिर्फ पाँच छः सेकंड की म्यूजिक होती है, उस पर भी ये आ जाता है, म्यूट कर दिया जाता है, अर्निंग क्लेम हो जाती हैं, बहुत सी चीज़ें, बहुत प्रॉब्लम आती हैं। तो मैं आज की इस वीडियो में इसका सॉल्यूशन देने वाला हूँ कि अगर आपको कुछ इस तरह से या फिर एक और तरह से आता है कि राइट्स मैनेजर की अर्निंग आपकी कलेक्ट कर रहा है कोई, या कोई भी प्रॉब्लम हो, तो सिंपली आपको क्या करना है, बैक आना है अपने पेज के और यहाँ पर हेल्प सपोर्ट है, ठीक है, हेल्प सपोर्ट पर सपोर्ट इनबॉक्स पे जाएंगे और यहाँ जाने के बाद यहाँ योर अलर्ट में आपका आया होगा वो प्रॉब्लम। देखिए अगस्त बारह अगस्त ओपन, इसको ओपन करेंगे तो ये तो गाना था, ठीक है, ये गाना था तो इस पर क्लेम आया। मैं इस पर एग्जांपल के लिए आपको सिखाना चाहता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरह से आपका भी आया होगा वन और more action we are applied to video because of a copyright match. तो ये तो चलो ओरिजिनल गाना है, इसमें हमने गलती करी है, इसको मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ कि आपको करना कैसे। अगर आपकी वीडियो में ओरिजिनल कंटेंट है और बीच में थोड़ा सा म्यूजिक है तो आप उसको, अ, डिस्प्यूट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा है the following action we are applied to your video because it may contain one minute and पच्चीस second of your audio they on, मतलब ये गाना ही पूरा एक मिनट पच्चीस सेकंड का copyright है। तो ये गाने पे हमको, मान लो ये गाना मेरा अपना है, ठीक है, और किसी का ऑटोमेटिक यहाँ पर क्लेम आ जाता है म्यूजिक म्यूट का या फिर अर्निंग क्लेम का, तो आप यहाँ पर सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको टर्म्स एंड पर ये सब पढ़ सकते हो अगर आपके पास समय है, वैसे पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, आप सीधे कंटिन्यू करना है यहाँ पर। और यहाँ पर लिखा है it's possible to infringe someone else copyright when you post their content in Facebook if you. ये कह रहा है कि copyright law को अगर आप नहीं समझते हैं तो आप समझिए पहले copyright law क्या होता है। copyright law के अंदर ये कंटेंट जो है आपका वॉयलेट कर रहा है, तो ये कंटिन्यू यहाँ पर भी आपको करना है। उसके बाद ये तीन ऑप्शन देता है आपको कि अगर आप इस मुद्दे को एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से एक्सेप्ट कीजिए और कंटिन्यू कीजिए, और अगर आप इस वीडियो को डिलीट करना चाहते हैं तो ये सारा का सारा मामला यहीं ख़त्म कर दिया जाएगा, ना आप पे कोई कार्रवाई होगी, ना ही आपके अर्निंग क्लेम होगी और ना ही आपके पेज पर कोई स्ट्राइक या क्लेम आएगा। तो यहाँ से पूरा मुद्दा ख़त्म होता है, वीडियो डिलीट हो जाएगी।
और सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर है कि आप एक्सेप्ट कर रहे हैं कि आपने गलती करी है, तो यहाँ पर एक्सेप्ट चेंजेस पे लिखा हुआ है कि आप वीडियो को एडिट करेंगे, एक्सेप्ट कर रहे हैं, इस वीडियो को हटाएंगे और एडिट करके दोबारा से अपलोड करेंगे। और जब, जब अगर ये दोनों पॉसिबल नहीं हो, अगर आप चाहते हैं कि नहीं मेरा ओरिजिनल वीडियो है और इतनी मेहनत करी है, ज़रा सी म्यूजिक की वजह से ये वीडियो में प्रॉब्लम कर रहे हैं, क्लेम आ गया, अर्निंग नहीं मिल रही या फिर कुछ भी म्यूट हो गया या ब्लॉक हो गया, तो आपको सिंपली क्या करना है, तीसरे नंबर पर सबमिट डिस्प्यूट पर क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ क्लिक करने के बाद कंटिन्यू पर टैप करना है। अब यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है action was taken on your video because it contain some else content. ये डिस्प्यूट जो आप करेंगे इसको रिव्यू करेगा फेसबुक टीम और आपकी वीडियो को देखेगा और ये उसके पास भी जाएगा जिसका, जिसके, जिसकी वजह से आपकी वीडियो पर क्लेम आया है, तो उसके पास भी जाएगा, वो आपकी वीडियो को रिलीज भी कर सकता है और वो आपकी वीडियो पर एक्शन भी ले सकता है। अगर उस बंदे का पूरा वीडियो है तो वो रिलीज़ नहीं करेगा, आपके ऊपर एक्शन लेगा। लेकिन अगर आपका ही वीडियो है और क्लेम आ गया है तो वो हटाएगा, वो रिलीज करेगा आपके वीडियो को। तो सिंपली यहाँ पर ओपन है फॉर्म पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लाइसेंस, कंटेंट, पब्लिक डोमेन, ये सब बड़े बिजनेस वालों के लिए, जो मतलब जैसे टी सीरीज हो गया या फिर बड़ी कंपनी हो गई, उनके लिए है लाइसेंस, कंटेंट, पब्लिक डोमेन, ये सब अलग चीज़ें हैं। आपको क्या करना है, आपको ओरिजिनल वर्क पे क्लिक करना है। यहाँ लिखा है all content in this video in is your original work and your own the right to it. तो यहाँ पर टैप करने के बाद इस पर थोड़ा सा ये लिखना है आपको, this is my original content, I am owner this video, ठीक है। यहाँ पर ये लिखना है, पर मैं ये लिखूंगा नहीं, ये आपको मैंने लिख कर इसलिए सिखाया है क्योंकि आप अपने वीडियोज को अंदर ये वाला डिस्क्रिप्शन, ये वाला एडिशनल डिटेल डालेंगे। मैं इसको नहीं भेजने वाला हूँ क्योंकि मैंने जानबूझकर वीडियो डाली है आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए, और मैंने कॉपीराइट वीडियो इसलिए डाली है ताकि वो क्लेम आए और मैं इसके ऊपर वीडियो बनाकर आपको समझा सकूं। लेकिन अगर आपका वीडियो ओरिजिनल है और इस तरह से क्लेम या ब्लॉक होता है तो आप इसको यहाँ पर टिक करके सबमिट करेंगे तो आपको सात दिनों के अंदर रिव्यू होने के बाद आपकी वीडियो रिलीज हो जाएगी। कोई भी तरह की वीडियो में दिक्कत नहीं रहेगी, हटा लिया जाएगा उसका क्लेम। और अगर वो नहीं हटाता है तो आपकी अर्निंग उसके पास नहीं जाएगी। अगर वो डिस्प्यूट को एक्सेप्ट नहीं करता है या कुछ भी नहीं करता है, मतलब एक्सेप्ट कर लिया तो भी आपको पैसे मिलेंगे और नहीं किया तो भी आपको पैसे मिलेंगे, क्योंकि डिस्प्यूट का मतलब ये होता है कि आप जो है इसके ऊपर विवाद कर रहे हैं, तो जिस बंदे ने, जिस बंदे के ऊपर आप विवाद करेंगे उसको भी वो अर्निंग नहीं मिलेगी जब तक ये क्लियर ना हो जाए कि ये वीडियो है किसका, तब तक उसको भी वो अर्निंग नहीं देगा फेसबुक। तो आप लोग समझ गए होंगे कि क्या मुद्दा है। डिस्प्यूट का मतलब होता है कि विवाद करना, किसी भी मुद्दे पर लड़ाई झगड़ा एक तरह से चलता रहे, मतलब।
सात दिनों में अगर उस ओरिजिनल वाले बंदे की तरफ से जवाब नहीं आता है तो आपकी वीडियो रिलीज कर दिया जाएगा फेसबुक की तरफ से भी। और अगर वो खुद भी रिलीज कर देता है तो अच्छी बात है, एक से दो दिन में वो रिलीज कर देगा अगर वो देखता है डिस्प्यूट। ये डिस्प्यूट तब होता है जब आपकी वीडियो का म्यूजिक किसी और के राइट्स मैनेजर में पहले से डला हुआ है और आपके पास राइट्स मैनेजर नहीं है और आप वीडियो डालते हैं तो आपकी ऑडियो मैच हो जाती है किसी और के राइट्स के थ्रू, तभी आपके पास ये क्लेम आता है। तो आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को और समझने को मिली हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।